नमस्कार, मैं जनवक्ता Shriom Gautam. और जिस तरीके से शाहीन बाग़ का ड्रामा चल रहा है और उस दिशाहीन लोगों ने आज जब कल Kejriwal सरकार ने एक आदेश जारी किया था कि 50 से ज़्यादा लोग किसी जगह इकट्ठे नहीं हो सकते और अगर ऐसा होता है तो संक्रामक बीमारी और महामारी रोकथाम का जो कानून है उसके तहत कार्रवाई की जाएगी, जिस कार्रवाई के तहत दफ़ा लगती है तो दो सौ उनहत्तर, दो सौ सत्तर और एक सौ अट्ठासी। उसको भी नहीं मानते हुए शाहीन बाग़ के लोगों ने आज फिर से ड्रामा किया और उसके लिए उन्होंने आज वहां पर तखत भी गिरवा दिए हैं। अब इसके बाद सवाल ये उठता है कि क्या इन लोगों के ऊपर कार्रवाई होगी और कार्रवाई होगी तो फिर सज़ा कितनी हो सकती है। इन तीन धाराओं में से दो सौ सत्तर जो धारा है वो ज़्यादा खतरनाक है और उसमें दो साल तक की सज़ा हो सकती है। दो सौ उनहत्तर में छः महीने तक की सज़ा हो सकती है और दो सौ एक सौ अट्ठासी में तीन महीने से लेकर छः महीने तक की सज़ा हो सकती है। हम बता देते हैं कि दो सौ सत्तर में किसी भी संक्रामक रोग को जिसको कि व्यक्ति को पता है कि अगर ऐसा करने से, लापरवाही करने से या कुछ करने से वो फैल सकता है, लोगों की ज़िंदगी पर खतरा हो सकता है और कोई व्यक्ति जानबूझकर अगर ऐसा करता है तो निश्चित तौर पर उसको दो साल की सज़ा हो सकती है। एक सौ अट्ठासी ये कहता है कि अगर कोई व्यक्ति जो सरकारी आदेश है, सरकारी जो विधि पूर्ण जिसको पावर दी गई है संविधान के द्वारा, उस व्यक्ति के आदेश की अवहेलना करता है और उस आदेश की अवहेलना से लोगों को नुकसान होता है, समाज को नुकसान होता है, तो उसके ऊपर तीन महीने तक की सजा हो सकती है। दो सौ उनहत्तर का प्रावधान भी कुछ कुछ ऐसा ही है और उसमें भी स्पष्ट तौर पर यह कहा गया है कि अगर लापरवाही से किसी व्यक्ति के जीवन के लिए खतरनाक किसी बीमारी को फैलाने में उसका वाहक बनता है और उसमें सहयोग करता है तो उसको छः महीने तक की सज़ा हो सकती है। तो कानूनी रूप से ये स्पष्ट है कि शाहीन बाग़ के जो ऑर्गेनाइजर हैं या वहाँ जो बैठे हुए लोग हैं उनके ऊपर अब कड़ी कार्रवाई हो सकती है, अगर पुलिस चाहे तो, मजिस्ट्रेट चाहे तो, क्योंकि अब वो सीधे तौर पर सरकारी अवज्ञा कर रहे हैं, सरकार के आदेश की अवहेलना कर रहे हैं और इसमें मजिस्ट्रेट को पावर होती है कि वो उसके तहत उन उल्लंघनों को लेकर कार्रवाई करे और इस कार्रवाई में दो साल तक की सजा मैक्सिमम है, उसके अलावा जुर्माना भी है और जुर्माना और सजा दोनों एक साथ हो सकते हैं। इसलिए अब शाहीन बाग़ के लोगों पर कार्रवाई का समय आ गया है और इसी को लेकर शाहीन बाग़ को ही लेकर एक याचिका सुप्रीम कोर्ट में भी डाली गई है और ये याचिका डाली है उसमें स्पष्ट तौर पर यह कहा गया है कि जिस तरीके से नंदकिशोर गर्ग नाम के पूर्व विधायक Bharatiya janata party के, उन्होंने याचिका डाली है और उन्होंने सुप्रीम कोर्ट से यह अनुरोध किया है कि चूंकि संक्रामक बीमारी कोरोना वायरस, जिसे वुहान वायरस भी कहा जा रहा है, जो चीन से चलकर भारत तक पहुंच चुका है और अब तक पूरी दुनिया में साढ़े पाँच हज़ार से ज़्यादा लोगों की मौतें हो चुकी हैं इस वायरस की वजह से। भारत में भी मौतें हुई हैं एक दो अभी इसकी वजह से, और तमाम एक सौ पैंतीस करीब लोग इससे संक्रमित हो गए हैं और उस वायरस को रोकने के लिए तमाम राज्य सरकारें, केंद्र सरकार प्रयास कर रही है। वहीं दूसरी तरफ शाहीन बाग़ के दिशाहीन लोग इकट्ठे होकर इस वायरस को फैलाने की जुगत में लगे हुए हैं। और जिस तरीके से दिल्ली सरकार ने एक आदेश जारी किया कि पचास से ज़्यादा लोग एक जगह इकट्ठा नहीं हो सकते, उसको भी अवहेलना करते हुए ये लोग बीमारी को फैलाने की पूरी की पूरे प्रयास में लगे हुए हैं। इसलिए इनके खिलाफ निर्देश जारी किया जाए, इन्हें वहाँ से रोड खाली करने का आदेश दिया जाए। ये याचिका लगाई है नंद किशोर गर्ग नाम के Bharatiya janata party के पूर्व विधायक ने। और इसको लेकर जस्टिस एस के कौल और जस्टिस के एम जोसेफ की बेंच जो कि पहले सुनवाई कर रही थी, अब उसी को ये जाने का उम्मीद है। तो निश्चित तौर पर इसके अलावा और तमाम दूसरे वर्गों से भी इसकी मांग हो रही है और उसके साथ साथ Kejriwal की पार्टी जो कि इस पूरे धरने की मास्टरमाइंड थी, इसको शुरू करने वाली थी, अब वो भी इस धरने को ख़त्म करने की बात कर रही है। क्योंकि जिस तरीके से कल Kejriwal से पूछा गया था कि क्या ये जो पचास लोगों वाला जो आपने आदेश जारी किया है या जो कानून है वो शाहीन बाग के लोगों पर लागू होता है, तो Kejriwal ने कहा था कि बिल्कुल लागू होता है और इस स्थिति में हम उनको इससे अलग नहीं रख सकते। लेकिन उसके बावजूद शाहीन बाग के दिशाहीन लोग अभी भी वहाँ बैठे हुए हैं और उन्होंने अब नया पैतरा वहाँ पर चल दिया है। करीब सौ से ज़्यादा लकड़ी के तख्त वहाँ पर लाके डाल दिए गए हैं, जो कि सड़कों पर बिछा दिए गए हैं पाँच पाँच छः छः फीट की दूरी पर, और उन पर उन महिलाओं को बिठाया गया है जिनके बारे में पड़ताल करने में ये पता चला है कि उनमें से ज़्यादातर जो महिलाएं हैं जिन्हें दादियों का नाम कुछ लाल हरे चैनलों ने दिया है, ये मजहबी महिलाएं अलीगढ़, मुरादाबाद, मुजफ्फरनगर, शामली जैसे उत्तर प्रदेश के विभिन्न जिलों से गरीब परिवारों की महिलाओं को वहाँ पर लाकर बिठा दिया गया है और उन्हें महीने की सैलरी देने की बात की गई है। इसके अलावा इनको खाना और रहना फ्री करके वहाँ से लाया गया है। वहीं दूसरी तरफ इनके जो परिवार वाले हैं वो ये कह रहे हैं कि हमें तो पैसा मिल रहा है, हमारी अम्मा भी वहाँ पर आराम से खा पी रही है, हमें कोई दिक्कत नहीं है। वहीं दूसरी तरफ जब जो वहाँ पर एनजीओ गिरोह की महिलाएं हैं जो कि ज़्यादातर वामपंथी जो संगठन है, एनजीओ होते हैं, उनसे संपर्क रखती हैं, उनका ये कहना है कि वो किसी भी कोरोना से डरने वाले नहीं है और कोरोना से ज़्यादा डर हमें डिटेंशन सेंटर से लगता है, इसलिए हम लोग यहाँ पर संघर्ष कर रहे हैं और जब तक C A, N R C, N P A वापस नहीं लिए जाएंगे हम यहाँ से नहीं हटेंगे। लेकिन इन बुद्धि से हीन महिलाओं को कौन समझाए कि अभी तक एनपीआर का काम कुछ शुरू हुआ है और एनआरसी तो कहीं है ही नहीं, फिर एनआरसी को वापस लेने का सवाल नहीं है। और जहाँ तक सीएए का सवाल है, ये राष्ट्रपति द्वारा हस्ताक्षरित कानून बन चुका है और इससे भारत के किसी भी नागरिक की न तो नागरिकता जा रही है, न उसको किसी भी तरह का नुकसान है, तो फिर उसको वापस लेने का सवाल ही नहीं उठता है। पर इन महिलाओं को कौन समझाए, क्योंकि ये तो अपने एनजीओ के लिए काम कर रही हैं या फिर उन संगठनों के लिए काम कर रही है जिनका फायदा होता है शाहीन बाग में दिशाहीन लोगों को बिठाकर दिशाहीन प्रदर्शन कराने से। और इसके साथ साथ बड़ी बात यह है कि जब हमारे जैसे लोग वहाँ पर इन महिलाओं से सवाल पूछने की कोशिश करने जाते हैं तो हमें वहाँ से वापस भेज दिया जाता है। वहीं दूसरे हरे और लाल चैनल, बायर जैसे चैनल, एन या आज तक जैसे चैनलों को वहाँ छूट होती है कि वो उनसे अंदर जाके बात कर सकते हैं, उनकी बात को पब्लिक तक पहुँचा सकते हैं या उनको मंच मुहैया करा सकते हैं। निश्चित तौर पर इतना सब होने के बाद में इतना सारा पैसा वहाँ पर खर्च किया जा रहा है। आप समझ सकते हैं कि एक सौ से ज़्यादा जो पलंग वहाँ पर लाए गए हैं, जो तख्त वहाँ पर बिछाए गए हैं, एक एक तख्त की कीमत तीन हज़ार से ज़्यादा है। तो आप समझिए कि तीन लाख से पाँच लाख के जो तख्त हैं लकड़ी के, वहाँ किसने लाकर डाले हैं। उसके अलावा जिस तरीके से चोरी की बिजली वहाँ जलाई जा रही है, जिस तरीके से पचास से सौ महिलाओं को वहाँ पर लाके गाँवों से बिठा दिया गया है, उनकी जो भाषा है उससे भी आप समझ सकते हैं कि वो ज़्यादातर महिलाएं अलीगढ़, आगरा जैसे जो छोटे पिछड़े इलाके हैं वहाँ के मजहबी महिलाओं को, जो बुजुर्ग महिलाएं होती है घरों में, उनको परिवार वालों ने एक तरीके से कारावास दे दिया है, वनवास उनको दे दिया है और यहाँ बिठाकर उनकी ज़िंदगी से खेलते हुए वो पैसा कमाने का काम कर रहे हैं। निश्चित तौर पर सरकार को अब जो महामारी संक्रमण रोकथाम का जो कानून है उसके तहत कार्रवाई करनी चाहिए और जो लोग इन महिलाओं को ज़बरदस्ती वहाँ बिठाने की कोशिश कर रहे हैं, क्योंकि महिलाओं को पता नहीं है कि कोरोना कितना खतरनाक है और इस कोरोना की वजह से जब मक्का जैसी जगह पर लोगों ने जाना बंद कर दिया है, मक्का जहाँ पर हज़ारों लोगों की भीड़ रोज़ देखने को मिलती थी और हज के टाइम पर तो वहाँ पर लाखों लोग हुआ करते थे, आज वहाँ पर मक्का में भी भीड़ नहीं है। मक्का में भी इक्का दुक्का जो कर्मचारी हैं वही दिखाई देते हैं, तमाम वीडियो सामने आ रहे हैं। उसके बावजूद ये मजहब के नाम पर इन महिलाओं को बरगलाकर, उनको फुसलाकर और उन्हें लालच देकर या किसी दूसरे तरीके से वहाँ पर लाकर बिठा रहे हैं। तो इन लोगों के खिलाफ सख्त से सख्त कार्रवाई होनी चाहिए। और मजहब के नाम पर देश के अंदर जैसे इन्होंने पिछले दिनों दंगे कराए थे, उसी तरीके से अब ये जो संक्रामक रोग वुहान वायरस का जो कोरोना नाम जिसको दिया गया है, चीन से जो बीमारी चली है, उसको फैलाकर देश में जो दहशत फैलाने का या लोगों के ज़िंदगी से खिलवाड़ करने का जो षड्यंत्र चल रहा है, इसके ऊपर भी सुप्रीम कोर्ट को संज्ञान लेना चाहिए। और साथ ही साथ जो स्थानीय प्रशासन है, मजिस्ट्रेट है, पुलिस है, उनको भी ये समझना चाहिए कि इस समय जो स्थिति है कोरोना को लेकर युद्ध स्तर पर कई प्रदेश सरकारें काम कर रही हैं। केंद्र सरकार भी जिस तरीके से मुस्तैदी के साथ विदेशों से आने वाले लोगों की जाँच कर रही है, तमाम जो पर्यटन स्थल है उनको बंद कर दिया गया है, तमाम जगहों पर जहाँ लोगों के इकट्ठा होने की संभावना होती थी, उत्तर प्रदेश में तमाम सिनेमा घरों को बंद कर दिया गया है, तमाम हाट वगैरह जो कार्यक्रम है उन सब पर पाबंदी लगा दी गई है। तो फिर ये शाहीन बाग के दिशाहीन बाग के दिशाहीन लोग क्या आकाश से टपके हैं या आकाशी फरिश्ते हैं जो इनके ऊपर भारत के कानून लागू नहीं होंगे? और अगर भारत के कानून लागू नहीं होंगे तो फिर इनके ऊपर कहाँ के कानून लागू होंगे? जबकि इनके जहाँ की ये बात करते हैं, जहाँ जाने के लिए ये बहुत ज़्यादा लालित रहते हैं। मक्का में भी जब ये कानून लागू हो चुके हैं, मक्का में लोगों को आइसोलेट किया जा रहा है, लोगों को भीड़ भाड़ करने से रोका जा रहा है, उसके बावजूद न ये मक्का की मान रहे हैं न भारत की मान रहे हैं, तो ये मानेंगे किसकी, इसको भी समझना पड़ेगा। और इसको लेकर अब केंद्र सरकार पहले ही स्पष्ट कर चुकी है कि इस पूरे मामले में किसी भी तरीके की ढिलाई नहीं बरती जाएगी। और उसी से संज्ञान लेते हुए Kejriwal को भी लगा कि अगर वो इस समय पर इनके पक्ष में खड़ा रहेगा तो निश्चित तौर पर उसकी पार्टी को बहुत बड़ा नुकसान हो सकता है और उसके कई विधायक जो वहाँ जाने की कोशिश करेंगे उनको भी नुकसान हो सकता है। इसीलिए Kejriwal ने ये बात कही कि पचास से ज़्यादा लोगों वाला जो कानून है, जो संक्रामक रोकथाम वाली जो अधिनियम है, उसको पूरी तरीके से shaheen bagh में लागू किया जाएगा और अगर ये लोग उल्लंघन करते हैं तो दो साल तक की सजा हो सकती है। अब निश्चित तौर पर इन लोगों को पकड़ा जाना चाहिए और पकड़कर उस कानून का उल्लंघन करने के अपराध में इनको दो दो साल के लिए अंदर किया जाना चाहिए। साथ ही साथ उन परिवार वालों के खिलाफ भी कार्रवाई होनी चाहिए जिन्होंने अपनी बुजुर्ग महिलाओं को पैसा कमाने के लिए shaheen bagh में लाकर बैठा दिया है और वो वहाँ पर जो तमाम ऑर्गेनाइजर हैं उनके इशारों पर पैसे के लिए या कुछ बिरयानी खाने के लिए उनके इशारों पर बात कर रही हैं, बैठी हुई हैं और अपनी ज़िंदगी को दाव पर लगा रही हैं। साथ ही साथ उन लोगों की ज़िंदगी को भी दाव पर लगा रही हैं जिनसे मिलने वो यहाँ से उठकर जाती हैं या अपने परिवार से अगर वो मिलने जाएंगी तो वहाँ भी उस वायरस का संक्रमण हो सकता है। इतना बड़ा खतरा देश के लिए, समाज के लिए जो लोग पैदा कर रहे हैं उनके खिलाफ कार्रवाई बनती है। जय हिंद, जय भारत।